Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, इस वीडियो में हम लोग 2213 पोस्ट बिहार दरोगा का जो मेंस एग्जाम 2022 में लिया जाएगा, फ्रेंड्स उसके लिए जो प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम वन प्रैक्टिस बुक आया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल यह न्यू बुक है, उसका सेट नंबर टू इस वीडियो में हम कवर करेंगे। इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने सेट नंबर वन को कवर कर लिया था, तो फ्रेंड्स अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, सेट नंबर वन का लिंक आपको आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यानी कि घंटे के निशान को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बिहार दरोगा मेंस से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज के सेट का पहला प्रश्न देखिएगा। पहला प्रश्न है कि संसदात्मक सरकार में कार्यपालिका अपने समस्त कार्यों तथा नीतियों के लिए उत्तरदायी होती है, किसके प्रति उत्तरदायी होती है ये आपसे पूछा गया है। आपको कोशिश करना है पाँच से सात सेकंड के बीच में अपना आंसर चुन लेने के लिए, उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा पूरी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। तो ध्यान दीजिएगा, संसदात्मक सरकार में कार्यपालिका अपने समस्त कार्यों तथा नीतियों के लिए विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, सरकार के तीन अंग होते हैं, कितने अंग होते हैं? तीन अंग होते हैं। कौन कौन से? तो विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। संसदात्मक शासन प्रणाली में राष्ट्राध्यक्ष यानी कि राष्ट्रपति नाम मात्र के प्रमुख होते हैं। ठीक है, और संसदात्मक जो शासन प्रणाली है इसमें कार्यपालिका एवं विधायिका के बीच अंतर संबंध होता है। ठीक है, वहीं अगर हम अध्यक्षात्मक, ठीक है, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की बात करें तो अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में कार्यपालिका एवं विधायिका के बीच सेपरेशन होता है, अलगाव होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कितनी बार संशोधित किया गया है? तो ये आपको पता होगा ऑलरेडी कि केवल एक बार संशोधित किया गया है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। प्रस्तावना में जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था 1976 में, इसी के द्वारा इसमें संशोधन किया गया था। इस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़ा गया था। ठीक है, ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन था जो 1976 में हुआ था, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि लघु संविधान भी कहा जाता है। अगर हम प्रस्तावना की बात करते हैं तो प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। प्रस्तावना को अमेरिका के संविधान से अपनाया गया है तथा प्रस्तावना की भाषा को ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। इन सभी बातों को आप ध्यान रखेंगे।
उसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार केवल राज्यसभा को प्राप्त है। देखिए फ्रेंड्स, अगर कहीं एरर होता है, मैं कोशिश करता हूं कि आंसर में कोई भी एरर ना हो, लेकिन फिर भी अगर हो जाता है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया क्वेश्चन नंबर लिख करके कमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। देखिए, नई अखिल भारतीय सेवाओं को निर्मित करने की संस्तुति करने का अधिकार केवल राज्यसभा को प्राप्त है, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। संविधान का जो अनुच्छेद 312 है, ध्यान देंगे, संविधान के अनुच्छेद 312 के तहत यदि राज्यसभा दो बटा तीन, कितने, दो बटा तीन बहुमत से किसी नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन का प्रस्ताव पारित कर दे तो संसद विधि द्वारा नई अखिल भारतीय सेवा का गठन करती है, ठीक है। वहीं अगर हम राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग का प्रारंभ करना की बात करें तो यह जो है फ्रेंड्स, यह संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो। वहीं उपराष्ट्रपति को अगर हम पदच्युत करने की बात करें तो देखिए, उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने हेतु राज्यसभा द्वारा पूर्ण बहुमत से पारित संकल्प प्रस्ताव को लोकसभा के सहमति की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। और भारतीय राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन करना, ये आपको पता होगा कि अनुच्छेद तीन के अंतर्गत संसद को यह अधिकार प्राप्त है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा कि राज्य संघों का संघ है, कौन सी राजनीतिक विचारधारा इस वक्तव्य का समर्थन करती है। तो फ्रेंड्स, यह कौन सी विचारधारा है? यह है प्लूरलिज्म, यानी कि बहुलवाद। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बहुलवाद सिद्धांत के अनुसार समाज में शक्ति एक जगह केंद्रित न होकर अनेक समूहों में बटी होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है। और फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में आप सभी लोग ईमानदारी से अपना अपना स्कोर कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड्स, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे, जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कीजिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्नांकित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है। देखिए नहीं पूछा गया है तो इसमें से कौन सा नहीं है, तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जॉन रस्किन की अनटू दिस लास्ट ये है। डेमोक्रेटिक थ्योरी जो है ये जीवनी सटोरी को है, ये भी सही है। इंटरनेशनल रिलेशंस ये जो है पामर एंड पर्किंसन की है, ये भी सही है। ये जो है wheel of history, wheel of history जो है यह किसकी पुस्तक है, तो इसके लेखक राम मनोहर लोहिया है, तो ये गलत दिया गया है, तो गलत पूछा गया तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नांकित में से कौन सा तत्व संघीय व्यवस्था का नहीं है। संघीय व्यवस्था का नहीं है तो ये प्रतिबद्ध नौकरशाही संघीय व्यवस्था का तत्व नहीं है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगर हम संघीय प्रणाली की बात करें तो भारतीय संविधान की जो संघीय प्रणाली है यह कनाडा के संविधान से अपनाया गया है, ठीक है। अनुच्छेद एक में कहा गया है कि भारत जो है यह राज्यों का संघ होगा। अच्छा, भारत में गणतंत्रीय प्रणाली किस देश के संविधान से अपनाया गया है? कल मैंने आपको बताया था किस देश से गणतंत्रीय प्रणाली अपनाया गया है, तो फ्रांस से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि डॉक्टर अंबेडकर ने भारतीय संविधान के किस प्रावधान को संविधान की अंतरात्मा कहा था, कहा है।
या कहा था? तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ये डॉक्टर अंबेडकर जी ने भारतीय संविधान के जो भाग तीन में, भाग तीन में वर्णित जो मूल अधिकार में आर्टिकल 32 है, जिसको कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है, इसी को संविधान की आत्मा और हृदय कहा है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर देख लीजिएगा आर्टिकल 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स कि निम्न में से संविधान के द्वारा क्या सुनिश्चित किया जाता है? तो कार्यपालिका की शक्तियाँ, शासक एवं शासित के बीच संबंध, ये भी सही है। सरकार की विभिन्न संस्थाओं के बीच संबंध, उनकी संरचना एवं गठन, तो राइट आंसर उपर्युक्त सभी हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि आठवीं अनुसूची अनुसूची में जो है बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। ठीक है, कितनी? बाईस भाषाओं का। आठवीं अनुसूची में मूलतः कितनी भाषाएं थी? तो चौदह भाषाएं थी। इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया? अब देखिए मौलिक कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज, मौलिक अधिकार नहीं पूछा गया, फंडामेंटल राइट्स नहीं पूछा गया है, फंडामेंटल ड्यूटीज पूछा गया है, मौलिक अधिकार पूछा गया है। तो भारतीय संविधान में जो है मौलिक अधिकारों का मूल भारतीय संविधान में कोई प्रावधान नहीं था। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 में हुआ था, इसके द्वारा संविधान के भाग चार को शामिल करते हुए इसी भाग में इक्यावन क यानी कि इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। ठीक है, वर्तमान में कुल मौलिक कर्तव्य की संख्या ग्यारह है और इसे जो है रूस के संविधान से अपनाया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो राइट आंसर इक्यावन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित नीति निर्देशक सिद्धांतों में कौन सा एक भारतीय संविधान में मूलतः नहीं था? तो मूलतः जो नहीं था वो कौन नहीं था? तो निःशुल्क कानूनी सहायता नीति निर्देशक सिद्धांत का प्रावधान भारतीय संविधान में मूलतः नहीं था। ठीक है फ्रेंड्स, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चौहत्तरवां संविधान संशोधन के अनुसार संविधान में स्थानीय शहरी निकाय के प्रशासन के लिए कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? देखिए चौहत्तरवां संविधान संशोधन पूछा गया है। तो फ्रेंड्स कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो अनुसूची बारह जोड़ी गई। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। ठीक है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा शहरी स्थानीय स्वशासन को संवैधानिक दर्जा दिया गया। बारहवीं अनुसूची में कुल अट्ठारह विषयों को, कितने? तो अट्ठारह विषयों को शामिल किया गया था। ठीक है, और तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन था, तिहत्तरवां तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ा गया था। कौन सा? ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ा गया था। और ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज हेतु उनतीस विषयों को, कितने? तो उनतीस विषयों को शामिल किया गया था। दोनों को विषय ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस और बारहवीं अनुसूची में अठारह विषय, ध्यान रखेंगे, ये पूछा जाता है।
उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं पूछा गया है। तो देखिए सुमेलित जो नहीं है ये आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। संविधान का चौरासीवां संशोधन जो है इसमें क्या है, तो संविधान का जो चौरासीवां संशोधन अधिनियम जो है ये 2001 में हुआ था। ध्यान रखेंगे कब हुआ था, 2001 में हुआ था। और इसके द्वारा लोकसभा तथा विधानसभाओं की सीटों की संख्या वर्ष 2026 तक जो है यथावत रखने का प्रावधान किया गया था, यानी कि इसमें कोई परिवर्तन नहीं करने का प्रावधान किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन आपको मैंने अभी बताया कि 1976 में हुआ था। बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था। तिहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारतीय संसद का अस्थायी सदन कौन सा है, तो आपको पता होगा अस्थायी सदन जो है राज्यसभा है। अनुच्छेद 80 के तहत जो है राज्यसभा का गठन किया जाता है। राज्यसभा को कभी भंग नहीं किया जा सकता है, परंतु इस सदन के एक बटा तीन सदस्य जो हैं प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर अपना छः वर्ष का कार्यकाल पूरा करते हैं। ठीक है, चलिए, और राज्यसभा के लिए राज्यों की सीटों का बंटवारा उनकी जनसंख्या के आधार पर किया गया है, इस बात का ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सुमेलित है, तो इसमें से सुमेलित जो है ये आपका तहजीब उल इखलाक है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके लेखक सर सैयद अहमद खां हैं। ठीक है, यह एक पत्रिका है, ध्यान रखेंगे। चलिए युगांतर का बात करें तो युगांतर का बारीन्द्र घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त थे। उसके बाद अल हिलाल का प्रकाशन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किया था। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा था। फ्रेंड्स प्रीवियस ईयर जो बिहार दरोगा का मेंस का पेपर है उसको भी मैं आपको कवर करवा दूंगा। ठीक है, चलिए तो बताइए किसने लिखा था, तो ये लिखा था बाल गंगाधर तिलक ने। ठीक है, ऋग्वेद में आर्य शब्द का उल्लेख तीन बार किया गया है, ध्यान रखेंगे, ऋग्वेद में आर्य शब्द का उल्लेख तीन बार किया गया है। उसके बाद देखिएगा कि मलुक दास एक संत कवि थे। तो मलुक दास एक संत कवि जो थे, इनका जन्म उत्तर प्रदेश में कड़ा नामक गांव में 1631 ईस्वी में हुआ था। तो कड़ा के, ठीक है, इनका जो प्रसिद्ध दोहा है वो सुन लीजिए। अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलुका कह गए सबका दाता राम। इनका ये प्रसिद्ध दोहा है, याद रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि शेख निज़ामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे, तो शेख निज़ामुद्दीन औलिया बाबा फरीद के सिख थे। निज़ामुद्दीन औलिया और बाबा फरीद चिश्ती सिलसिला के प्रसिद्ध सूफी संत थे। चिश्ती सिलसिला के किसके, तो चिश्ती सिलसिला के। तो राइट आंसर हो जाएगा बाबा फरीद। उसके बाद देखिएगा कि महात्मा गांधी के दांडी मार्च के संबंध में कौन सा कथन असत्य है। ठीक है, दांडी मार्च 12 मार्च 1930, ठीक है, 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने साबरमती आश्रम से शुरू किया था और 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने दांडी पहुंच करके नमक कानून तोड़ा था सांकेतिक तौर पर। किस तौर पर? तो सांकेतिक तौर पर। तो उसके हिसाब से ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, समुद्र के किनारे नमक बनाया था, ये गलत है। नमक कानून इन्होंने सांकेतिक तौर पर जो है तोड़ा था। और सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के डांडी यात्रा की तुलना नेपोलियन द्वारा की गई एल्बा से पेरिस, एल्बा से पेरिस यात्रा से की है, ठीक है। चलिए, अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो ये लॉर्ड कैनिंग था। आपको पता भी होगा फ्रेंड्स, भीमबेटका की खोज हुई थी। भीमबेटका की गुफा कहाँ है? तो ये मध्य प्रदेश में है। इसकी खोज 1956 और 57 में की गई थी, सॉरी 57 और 58 में की गई थी, ठीक है। तो प्रश्न के हिसाब से ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में की गई थी, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए, महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन को लिखे अपने पत्र में कितनी मांगे की थी, जिसमें से कुछ को गांधी इरविन समझौता के रूप में स्वीकार कर लिया गया था। तो महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन को लिखे अपने पत्र में ग्यारह मांगे की थी, ठीक है फ्रेंड्स। कितनी मांगे की थी? ग्यारह मांगे की थी। और पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, कब? तो पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता में गांधी जी के ग्यारह सूत्री मांग में कुछ मांगों को आंशिक रूप से माना गया था। Right answer option number D हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने सत्याग्रह शब्द को गढ़ा था? तो स्वयं महात्मा गांधी जी ने, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि उस स्थल का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। तो यह कौन सा स्थल है? मेहरगढ़ है, ठीक है। मेहरगढ़ जो है नौपाषाण काल में सर्वप्रथम जो है यहीं से कृषि का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। उसके बाद देखिएगा कि मीमांसा दर्शन के अनुसार मोक्ष की प्राप्ति किसके द्वारा संभव है। मीमांसा दर्शन को दो भाग में विभाजित किया गया है, पूर्व मीमांसा जिसके प्रतिपादक जैमिनी है और उत्तर मीमांसा जिसके प्रतिपादक बादरायण हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तो राइट आंसर इसका हो जाएगा कर्म द्वारा, ठीक है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि सांख्य दर्शन जो है यह किस पर बल देता है, तो सांख्य दर्शन जो है यह प्रकृति की महत्ता पर बल देता है, ठीक है, और मीमांसा दर्शन कर्म की महत्ता पर। चलिए उसके बाद देखिएगा कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस का स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे में लागू किया गया था, ठीक है, सत्रह सौ तिरानवे में लागू किया गया था। ध्यान रखेंगे अस्थायी बंदोबस्त की व्यवस्था जो थी कॉर्नवालिस एवं जॉन शोर द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है, और यह बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तरी कर्नाटक एवं बनारस के क्षेत्रों में लागू की गई थी। वहीं अगर हम बात करें फ्रेंड्स तो इस व्यवस्था को सूर्यास्त के नियम के नाम से, सूर्यास्त के नियम के नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि उस भाषा का नाम बताएं जिसे मध्यकालीन भारत में शिविर भाषा के नाम से जाना जाता है। तो शिविर भाषा के नाम से जाना जाता है उर्दू को। Option number D right answer हो जाएगा। चलिए, बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगाल द्वारा स्थापित की गई थी वह कौन थी? तो फ्रेंड्स वह फैक्ट्री हुगली में थी। Option number C right answer इसका हो जाएगा। कौन सा सुमेलित क्रम में है बताइए?
तो इसमें से अगर हम बात करें तो बाल गंगाधर तिलक का केसरी सही सुमेलित दिया गया है, केसरी और मराठा इन्हीं का है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद ये जो यहाँ पर देख रहे हैं यंग इंडिया, ये महात्मा गांधी का है और न्यू इंडिया जो है एनी बेसेंट का है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न all India trade union Congress की अध्यक्षता किसने की थी? अच्छा ध्यान रखेंगे, all India trade union Congress की स्थापना 1920 में, कब? तो 1920 में लाला लाजपत राय और एन एम जोशी के द्वारा की गई थी। इसका पहला अधिवेशन 1920 में ही बॉम्बे में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता लाला लाजपत राय के द्वारा किया गया था, ठीक है। और उन्नीस सौ उनतीस में ये जो पूछा गया है नागपुर में जो संपन्न हुआ था all India trade union Congress की अध्यक्षता किसने की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। Option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्न में से अकबर के दरबार के मुख्य चित्रकार कौन थे? मुख्य चित्रकार पूछा गया है, तो ये कौन थे? दसवंत थे। Option number C right answer हो जाएगा। दसवंत और बसावन, बसावन जो थे ये मुख्य चित्रकार थे, दसवंत और बसावन अकबर के दरबार के। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है, बताइए इसमें से कौन सा जो सही सुमेलित दिया गया है? तो देखिए ये 1931 में राजगुरु को फांसी हुई थी लाहौर षड्यंत्र मुकदमे के तहत, ठीक है। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को, ये सही दिया गया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, ठीक है फ्रेंड्स, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अगर हम बात करें लाहौर अधिवेशन, तो देखिए 1940 में जो हुआ था ये क्या हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन रामगढ़ में हुआ था, लाहौर में नहीं हुआ था, ठीक है, हजारीबाग में। उसके बाद देखिए असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था, रॉलेट एक्ट 1919 में, ठीक है, चलिए 1919 में, तो ये सही दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट दिया गया है। उसके बाद देखिए दो इलेक्ट्रॉन जो कि एक ही कक्षक में है, एक ही सेल में है, इसमें अंतर किसके द्वारा किया जा सकता है? तो किसके द्वारा किया जा सकता है? प्रचक, प्रचक्रण क्वांटम संख्या के द्वारा। कौन सा सम इलेक्ट्रॉनिक है? सम इलेक्ट्रॉनिक आइसो इलेक्ट्रॉनिक अंग्रेजी में कहा जाता है। भिन्न तत्वों के परमाणु, मूलक या आयन जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है उसे सम इलेक्ट्रॉनिक कहा जाता है। और इसमें से देख लीजिए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाए। कार्बन का कितना होता है? छः होता है। नाइट्रोजन का सात होता है। तो सात में से अब देखिए एक यहाँ पर ग्रहण किया गया है तो सात एक आठ हो जाएगा, तो ये टोटल कितना हो गया? चौदह हो गया। वहीं अब कार्बन मोनोऑक्साइड में देख लीजिएगा, सीओ में कितना है? कार्बन में छः है और ऑक्सीजन कितना आठ है, तो इसमें भी कितना हो गया? चौदह हो गया। तो सम इलेक्ट्रॉनिक यानी कि चौदह चौदह इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। निम्न यौगिकों में से किसका जलीय विलयन विद्युत धारा का सबसे अच्छा सुचालक है? सबसे अच्छा सुचालक जो है ये आपका किसका है? एच सी एल का है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का है। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सा एक यौगिक पेरोक्साइड है? पेरोक्साइड जो है इसमें से कौन सा हो जाएगा? तो देखिए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बी ए ओ टू। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सी एक गैर अपचायक शुगर है?
गैर अपचायक शुगर इसमें से कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? तो ये आपका हो जाएगा sucrose. Option number B right answer हो जाएगा सुक्रोज। सुक्रोज जो होता है ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज के मिलने से बनता है। प्राकृतिक रबर में जो है बताइए, तो प्राकृतिक रबर में सी I S विन्यास होते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सी I S विन्यास होता है। उसके बाद देखिएगा कृत्रिम मधुरक जो केवल ठंडी परिस्थिति में ही अस्थायी है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह जो है एस्पार्टम है। कौन सा है? एस्पार्टम है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से किस एक प्रक्रिया में किसी निकाय द्वारा न तो उष्मा का अवशोषण होता है और न ही उष्मा विमुक्त होती है। तो देखिए ये होता है एडियाबेटिक यानी कि रुदोष्म। Option number C right answer हो जाएगा। वह उष्मागति की प्रक्रिया जिसमें उष्मा नियत रहता है, तापमान परिवर्तित होता है, रुदोष्म प्रक्रिया यानी कि एडियाबेटिक प्रोसेस कहलाता है। उसके बाद देखिएगा कि एक तार का प्रतिरोध चार ओम है, इसे खींचकर इसकी लंबाई को दो गुना कर दिया जाता है तो नए तार का प्रतिरोध कितना होगा? तो नए तार का जो प्रतिरोध हो जाएगा वो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स? ये हो जाएगा आपका, बताइए कितना, पहले से चार दिया गया तो दो दूना चार और चार सोलह ओम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि एक लौह तार का वैद्युत प्रतिरोध आर है, यदि इसकी लंबाई तथा त्रिज्या दोनों दो गुना कर दें तो क्या होगा? तो देखिए तो क्या होगा, तो देखिए विशिष्ट प्रतिरोध का मान चालक तार की प्रकृति पर निर्भर करता है, या लंबाई एवं क्षेत्रफल की वृद्धि या कमी में इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो विशिष्ट प्रतिरोध जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, विशिष्ट प्रतिरोध का मान अपरिवर्तित रहेगा। देखिए विशिष्ट प्रतिरोध का मान अपरिवर्तित रहेगा। वहीं अगर हम त्रिज्या एवं लंबाई के बदलने पर किसी चालक तार का प्रतिरोध बदल जाता है तो ये आधा हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा किसकी चुंबकीय प्रकृति, प्रवृत्ति ताप पर निर्भर नहीं करती है, किसकी नहीं करती है? तो ये जो है प्रतिचुंबकीय पदार्थ की, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए नीचे दिए गए विकल्पों में किसका उपयोग एक संचरित विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करने में किया जा सकता है? तो ये किसके किया जा सकता है फ्रेंड्स? ये किया जा सकता है कोई त्वरित आवेश का, ठीक है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा किसी भी त्वरित आवेश से, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पूर्ण आंतरिक परावर्तन में जब संपर्क के माध्यमों के युगल के लिए आपतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर होता है तो अपवर्तन कितना होगा? अपवर्तन जो है ये आपका कितना होगा, अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे 90 डिग्री। प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के उदाहरण आपको पता है, हीरा जो चमकता है इसी के कारण, ऑप्टिकल फाइबर इसी पर काम करता है, और गर्मी के दिनों में मृग मरीचिका जो बनता है ये इसी के कारण बनता है, प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। निम्नलिखित में से कौन पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण नहीं होता है? तो अभी मैंने आपको बताया था गर्मी के दिनों में मृग तृष्णा, हीरे में चमक, उसके बाद देखिए प्रकाशीय तंतु यानी कि ऑप्टिकल फाइबर का कार्य, किसी तालाब के वास्तविक और आभासिक गहराई में अंतर, ये नहीं होता है, ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिए परमाणु के बोर मॉडल के अनुसार बताइए, तो परमाणु के बोर मॉडल के अनुसार जो है इसमें से बताना है आपको। तो कल्पना की जा सकती है इलेक्ट्रॉनों की कोणीय संवेग एच बटा टू पाई का सरल गुणक होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद एंटीकोडॉन्स किसमें पाया जाता है? तो एंटीकोडॉन्स जो है यह टी आर एन ए में पाया जाता है, टी आर एन ए में पाया जाता है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑपरेन मॉडल प्रस्तावित किया था, ऑपरेन मॉडल जो है यह प्रस्तावित किसने किया था? तो जैकब और मोनार्ड ने किया था, जैकब और मोनार्ड ने किया था, ध्यान रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इस मॉडल के अनुसार प्रारंभिक वायुमंडल पृथ्वी पर अत्यंत अपचायक था क्योंकि प्रायः सभी ग्रहों पर मीथेन की उपस्थिति के संकेत थे। इसमें कौन कैंसर के उपचार में उपयोग आता है? तो फ्रेंड्स ये कौन आता है? एच जी एच आता है। ठीक है, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन जिसको कहा जाता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, हार्मोन थेरेपी कैंसर के विकास को धीमा करता है। ठीक है, और human hormone, human growth hormone जो है हमारे विकास को प्रभावित करता है। समूह की एंटीबॉडीज से एलर्जिक क्रिया प्रारंभ होती है, तो ये होती है आई जी ई से। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कौन सा अधिकतम पोषक है इनमें से। तो सबसे अधिक पोषक की अगर बात करें तो ये इसमें आपका बाजरा में होगा। पीसीआर तकनीक का उपयोग का पता लगाने के लिए किया जाता है, तो पीसीआर अभी चर्चा में रहा था, कोरोना में भी पीसीआर टेस्ट आपने सुना होगा, तो ये आपका हो जाएगा एचआईवी, ठीक है, एड्स के लिए। उसके बाद देखिएगा कि एक पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक कारक कौन से हैं, तो जैविक कारक और अजैविक कारक आपने पढ़ा होगा। जैविक कारक जो है उत्पाद, उपभोक्ता और अपघटन करता है। ठीक है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि दीर्घकाल आवर्त सारणी में किस आवर्त तथा समूह में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक होती है? तो सबसे अधिक जो होती है ये छठवां आवर्त तथा तीसरे समूह में होती है, छठवां आवर्त और तीसरे समूह में। ऑप्शन नंबर इसका बी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आवर्त सारणी में सात आवर्त होते हैं और अठारह जो होता है वर्ग होता है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे आप। उसके बाद देखिए पारिस्थितिकी पिरामिड सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किए थे? तो ये किया था किसने? चार्ल्स एल्टन ने। चार्ल्स एल्टन देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ठीक है, चार्ल्स एल्टन ने किया था, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि वाणिज्यिक प्रपत्र भारत में सर्वप्रथम कब प्रारंभ किया गया था? तो सर्वप्रथम जो है ये उन्नीस सौ नवासी में प्रारंभ किया गया था और वाणिज्यिक प्रपत्र जो है यह कॉरपोरेट उद्योग हेतु क्रेडिट का एक स्रोत होता है। तो राइट आंसर 1989 हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, अच्छा इसी से मिलता जुलता आयुष्मान भारत योजना है, इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो 23 सितंबर 2018 को रांची के प्रभात फेरी मैदान से किया गया था और 25 सितंबर 2018 को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर इस योजना को संपूर्ण देश में लागू किया गया था। आयुष्मान भारत योजना का जो दूसरा नाम है वो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। और यहाँ राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन पूछा गया है, इसकी शुरुआत 2005 में हुई थी। उसके बाद देखिए अल्प विकसित देशों में से किस क्षेत्र में आय की अधिक असमानताएं पाई जाती हैं? तो ये असम जो है सेवा क्षेत्र में पाई जाती हैं। उसके बाद देखिए मूल्य एवं पूंजी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स इस पुस्तक को लिखा किसने है? तो जे आर हिक्स ने लिखा है, जे आर हिक्स ने लिखा है। उसके बाद देखिए मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या तात्पर्य है? मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या तात्पर्य है? तो फ्रेंड्स निजी और सार्वजनिक क्षेत्र का सह अस्तित्व हो, ऑप्शन नंबर सी। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। कर्क रेखा भारत के निम्नलिखित प्रांतों से होकर के नहीं गुजरती है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन से? तो गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, पश्चिम बंगाल है, त्रिपुरा है और मिजोरम है। उत्तर प्रदेश से होकर के नहीं गुजरती है। उसके बाद देखिए हिमालय में ब्रह्मपुत्र नदी उदाहरण है। तो हिमालय में ब्रह्मपुत्र नदी जो है यह उदाहरण है पूर्ववर्ती अपवाह का, option number A right answer हो जाएगा। कहवा के कुल विश्व के उत्पादन का 60% से अधिक भाग प्राप्त होता है। तो कहाँ होता है फ्रेंड्स? ये होता है लैटिन अमेरिका से, ठीक है। कहवा का जो उत्पत्ति स्थल है वो अफ्रीका महाद्वीप का इथोपिया माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा लैटिन अमेरिका से। उसके बाद देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित महानगरों में से किसमें सबसे अधिक जनसंख्या दर्ज की गई है? तो ये कहाँ पर की गई है? तो मुंबई में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है, तो ये कहाँ पर पाया जाता है फ्रेंड्स? ये पाया जाता है आपका मेंटल में। कहाँ? मेंटल में। किस प्रकार की फसलें मिट्टी की उत्पादकता बढ़ाती हैं? तो ये जितने भी दाल होते हैं ना, दलहनी पौधे, जिनके जड़ों में राइजोबियम जीवाणु पाया जाता है, ठीक है, तो ये दाल जो है ये उत्पादकता बढ़ाती हैं, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा सिक्किम में स्थित है? तो बहुत ही ईजी है, नाथुला है, ठीक है। नाथुला जो है ये आपका सिक्किम में है। चांगला जो है ये कहाँ पर है? लद्दाख में है। जोजिला जो है ये आप कमेंट करके बताइए जोजिला कहाँ है। उसके बाद देखिए टोडा जनजाति आवास करती है, तो ये नीलगिरी पहाड़ी में, तमिलनाडु में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। भारत में कौन से राज्य में कोयले का सर्वाधिक भंडार है? तो सर्वाधिक भंडार पूछा गया है तो ये झारखंड हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और वहीं भारत में कोयला का उत्पादन पूछा जाता तो छत्तीसगढ़ होता, भंडार झारखंड हो जाएगा। उसके बाद देखिए इंदिरा गांधी नहर जल आपूर्ति प्राप्त करती है कौन कौन से नदी से? तो फ्रेंड्स ये जो है ब्यास, सतलज और रावी नदी से, ब्यास सतलज, ब्यास सतलज और रावी नदी से। तो, तो राइट आंसर एक दो तीन हो जाएगा इसका। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है? तो देखिए ये कोरबा जो है ये मध्य प्रदेश में नहीं है, कोरबा जो है छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देख लीजिएगा यहाँ पर मिलान करना है आपको और राइट आंसर यहाँ से बताना है। घाटी नगर आपका हो जाएगा कहाँ पर? देहरादून में। संगम नहर जो हो नगर जो हो जाएगा ये टेहरी हो जाएगा। गेट नहर जो है ये ऋषिकेश हो जाएगा और कटक नगर जो है ये आपका हो जाएगा कहाँ पर? मसूरी में। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा कि छत्तीसगढ़ के अधिकांश भाग की विशेषता है, तो अधिकांश भाग में जो विशेषता है लाल मिट्टी, ठीक है, लाल मिट्टी पाई जाती है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। लाल मिट्टी में जल धारण की क्षमता कम होती है, लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण इस मिट्टी का रंग लाल होता है। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा देश है बताइए? चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो विश्व में कौन सा है? तो ये मैक्सिको हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित स्थल रूप एवं अपरदन कारकों का शुद्ध युग्म है। तो देखिए एक तरफ जो है ये आपका अपरदन है और इसका स्थल है और इसका एक रूप दिया गया है। तो महाखंड गॉर्ज जो है बताइए, तो देखिए इसमें से जो जीवगेन दिया गया है ये पवन के द्वारा होता है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे आप। चलिए महाखंड का निर्माण नदी के द्वारा होता है, न कि हिमानी के द्वारा। उसके बाद अगर बात करें हम, हाँ नीलंबी घाटी का जो है, होता है ये कार्स्ट स्थलाकृति का उदाहरण है, नदी का नहीं है। चलिए छिपरिका जो है ये नदी के द्वारा होता है। उसके बाद देखिएगा कि वांग यापिंग, हाँ हिंदी में भी है अंग्रेजी में भी है, अंतरिक्ष में चलने वाले किस देश के पहले अंतरिक्ष यात्री हैं? तो ये नाम से ही पता है चाइना के। कौन सा देश 2022 में कॉप 27 की मेज़बानी करेगा? कल वाली वीडियो में मैंने बताया था, जब कॉप 26 का बताया था कि कॉप 26 कहाँ, ग्लासगो में हुआ है और कॉप 27 इजिप्ट में होगा, मिस्र में, ठीक है, कल वाली वीडियो में ही मैंने आपको बता दिया था। उसके बाद देखिएगा कि बृहस्पति ट्रोजन क्षुद्रग्रहों का पता लगाने के लिए नासा द्वारा किस मिशन को लॉन्च करने की घोषणा की गई है?
तो ये कौन सा मिशन है फटाफट बताइए। यह मिशन है मिशन लूसी। कर्नाटक के सात जिलों वाले मुंबई कर्नाटक क्षेत्र का नया नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इसका नया नाम कितूर कर्नाटक रखा गया है। उसके बाद देखिएगा कि मैथ के क्वेश्चन है और रीजनिंग के क्वेश्चन है, इक्यासी से लेकर के सौ तक में बीस क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग से पूछे जाते हैं। देखिए एक विद्यालय में दो सौ विद्यार्थी हैं, जिनमें से दो बटा पाँच भाग लड़के हैं, तो विद्यालय में लड़कियों की संख्या तो दो सौ दिया गया है और दो बटा पाँच अगर लड़के हैं तो यानी कि तीन बटा पाँच जो है लड़कियां होंगी। तो अब इसको सॉल्व कर दीजिएगा, पाँच सौ का बीस चालीस हो जाएगा, चालीस गुना तीन यानी कि एक सौ बीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, आप लोग स्वयं मैथ और रीजनिंग हल कर सकते हैं, ठीक है। मैथ और रीजनिंग का सॉल्यूशन मैं पीडीएफ में आपको दे दूंगा टेलीग्राम पर, success kendra इसी नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, करीब बाईस हज़ार के आसपास वहाँ पर सब्सक्राइबर हैं, वहाँ आपको जुड़ना है। उसके बाद देख लीजिएगा कि कह रहा है कि खरीदते समय बेचते समय जो है पंद्रह प्रतिशत की धोखाधड़ी करता है तो उसका कुल लाभ प्रतिशत पूछा गया है। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस पंद्रह गुना पंद्रह बटा सौ, ठीक है। जैसे ही आप इसको सॉल्व कर देंगे आपका देखिए बेचते और खरीदते समय दोनों समय गड़बड़ी करता है, तो ये बत्तीस दशमलव दो पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद ए का मान यहाँ पर ज्ञात करना है, तो आप इसको जो है सॉल्व करेंगे तो ए नाइन उन्नीस आ जाएगा। ये आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके निकाल लीजिए। उसके बाद देखिए सेवन का स्क्वायर दिया गया है और यहाँ देखिए सेवन और एक ही दो दूना चार हो जाए, सॉरी दो दूना चार हो जाएगा तो दो यहाँ पर आ जाएगा। फिर से मैं कर देता हूँ, ये इसको बाहर निकालिएगा तो एक बटा दो इंटू चार हो जाएगा, तो दो दूना चार, तो ये सात का स्क्वायर भगा सात का स्क्वायर इक्वल टू वन, इसका आंसर आ जाएगा, वन आंसर आ जाएगा। उसके बाद देख लीजिएगा इसका एट्टी फाइव का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपको यहाँ पर ब्याज बताना है साधारण ब्याज पे, ठीक है। तो मूलधन पाँच सौ रुपया है, चार वर्ष समय दिया गया है, पाँच प्रतिशत ब्याज का दर है बटा सौ है, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो पाँच सौ कट गया, पचा पच्चीस और पच्चीस सौ का कितना होता है, पच्चीस सौ का सौ होता है, ठीक है। चलिए तो राइट आंसर इसका सौ हो जाएगा और उधार पाँच सौ लिया था तो पाँच सौ और प्लस एक सौ जोड़ देगा तो छः सौ रुपया उसको उधार चुकाना है। उसके बाद देख लीजिएगा तैंतीस मीटर कपड़ा बेचने पर एक व्यक्ति को ग्यारह मीटर कपड़े के मूल्य के बराबर लाभ होता है। तो लाभ प्रतिशत पूछा गया तो बहुत ही सिंपल है, ग्यारह मीटर कपड़े के बराबर तैंतीस मीटर गुना सौ कर दीजिए। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो तैंतीस दशमलव तीन तीन राइट आंसर आ जाएगा। उसके बाद देखिए ये पूछा गया ग्यारह से विभाजित, तो ग्यारह से विभाजित होने का रूल आपको पता है, सम अंकों का योग, ये जो सम अंक है सम दो हो जाएगा, फिर एफ हो जाएगा, दो प्लस एफ प्लस सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो सम अंकों का योग इक्वल टू विषम अंकों का योग। अब इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो ये आठ आंसर आ जाएगा। मैं हिंट देते चलता हूँ, आप सॉल्व करेंगे। उसके बाद देखिए बारह व्यक्ति छः दिनों में एक बटा चार काम पूरा करते हैं, क्लियर है। उसके बाद कह रहा है कि अगले छः दिनों में काम करने के लिए अतिरिक्त व्यक्तियों की संख्या कितनी होगी, तो बारह व्यक्ति तो और हैं, अतिरिक्त व्यक्ति मान लीजिए एक्स है, कितने दिनों में, तो और छः दिनों में काम करना है, और बाकी काम कितना है, एक बटा चार जब हो गया तो बाकी काम यानी कितना बचा, तीन बटा चार बचा। अब सॉल्व कर देंगे, बाकी एक्स निकल के आ जाएगा, x equal to twenty four right answer निकल के आ जाएगा। क्लियर है। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देख लीजिएगा ये आयु वाला प्रश्न है, आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं। इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा तेरह वर्ष और पच्चीस वर्ष। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए उनतीस को बाइनरी में बदलना है। अब देखिए इसको निकालते कैसे हैं, तो देखिए ट्वेंटी नाइन, अब इसको देखिए दो से चौदह दूना अट्ठाईस बचा कितना, अट्ठाईस, एक बच गया, उनतीस हो गया। अब फिर दो से दो से चौदह पूरा कट गया, जीरो बच गया। फिर दो तिहाई छः बचा कितना, एक बच गया। फिर दो एकम दो बचा कितना, तीन में से दो निकल गया तो एक बचा। अब एक देखिए नीचे से लिखिए एक एक एक, तीन एक हो गया, फिर जीरो हो गया और फिर एक हो गया, तो तीन एक जीरो एक, तीन एक जीरो देखिए ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिएगा, एक मानचित्र पर एक सेंटीमीटर इक्वल टू अठारह दशमलव पाँच किलोमीटर के रूप में दिखाया गया है। स्थान ए से बी के बीच की दूरी जो है बाईस दशमलव टू पाँच सेंटीमीटर है। अब इसका वास्तविक किलोमीटर में पूछा गया तो एक सेंटीमीटर का इतना दिखाया गया तो बाईस दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर का अठारह दशमलव पाँच किलोमीटर से गुना कर दीजिए, आंसर निकल के आ जाएगा चार सौ ग्यारह दशमलव छः दो पाँच किलोमीटर, ठीक है। Option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा, ये कह रहा है कि दो संख्याओं का, दो अंकों की संख्या है, दो अंकों की संख्या मान लीजिए आपका क्या हो जाएगा, टेन एक्स प्लस वाई हो गया, ठीक है। उसके बाद इकाई स्थान वाई का है और दहाई स्थान एक्स का है, तो टेन एक्स प्लस वाई हो गया। उसके बाद उसके अंकों को आपस में बदल दिया जाता है, तो बनी संख्या का योग, यानी कि अगर हम अंक को बदल देते हैं तो अब क्या हो जाएगा, टेन वाई हो जाएगा, इकाई वाला दहाई पर चला गया और दहाई वाला इकाई स्थान पर आ गया। इसका योग कर रहा है कि निन्यानवे है। अब इसको आप सॉल्व कर दीजिए भाई, आंसर निकाल लीजिएगा, मैं इक्वेशन बता दिया आपको। राइट आंसर इसका सिक्सटी थ्री आ जाएगा। नाइन्टी थ्री का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आपका थर्टी डिग्री आ जाएगा। उसके बाद देख लीजिए ये वाला क्वेश्चन आपने बहुत बार किया होगा, इसको आप सॉल्व करेंगे, रीजनिंग का क्वेश्चन है, दस किलोमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए बी ई डी को इस तरह से लिखा जाता है, तो डी आई जी को किस प्रकार से लिखा जाएगा। अब देखिए बी का पोजीशन कितना है, दो होता है, दो का स्क्वायर कर दीजिएगा चार आ जाएगा। ई का पोजीशन कितना होता है, पाँच होता है, पाँच का स्क्वायर कर दीजिएगा पच्चीस आ जाएगा। डी का कितना होता है, डी का चार होता है, चार का स्क्वायर कर दीजिएगा सोलह हो जाएगा। उसी प्रकार डी का चार होता है, चार का स्क्वायर कर दीजिए सोलह हो जाएगा। आई का कितना होता है, तो आई का नौ होता है, नौ का कर दीजिए इक्यासी हो जाएगा। जी का कितना होता है, सात होता है, सात का कर दीजिए उनचास हो जाएगा। सोलह इक्यासी उनचास, option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक ये वाला क्वेश्चन जो है इसका आंसर मैं बता देता हूँ, क्वेश्चन आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। भाई की पत्नी हो जाएगा।
चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, 97 का right answer option number B हो जाएगा शनिवार। और 98 का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जीरो। 99 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और 100 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 100 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अपना स्कोर कमेंट करके बता दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए।